Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज के वीडियो में हम माता रानी के लिए पोशाक बनाएंगे। ये देखिए, ये हमने माँ दुर्गा को नवरात्रि में सातवें दिन पहनाने के लिए बनाई है, जो माँ कालरात्रि का स्वरूप है, मैंने उनके लिए बनाई है। आप देखें, हमने बहुत ही ब्यूटीफुल सा लहंगा बनाया है और इसे बनाना बहुत ही ईजी है गाइस, आप बहुत ही सिंपल तरीके से बना सकते हैं। और ये है इसकी चोली, हमने कुछ अलग तरह की चोली बना दी है इस बार। और ये है इस पर प्लेन दुपट्टा येलो कलर में और येलो कलर के बॉर्डर के साथ। तो इस ड्रेस में प्रॉपर श्रृंगार करके वीडियो आपको मेरे दूसरे चैनल Krishna sewa ashram पर देखने को मिलेगी। तो अगर आपने अभी तक वहाँ पे विजिट नहीं किया है तो वहाँ पे विजिट करें और मेरे दूसरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। सो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस तरह की पोशाक परचेज़ करना चाहते हैं तो आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पे दिख रहा होगा, आप वहाँ पे कॉन्टैक्ट करके ड्रेस परचेज़ कर सकते हैं। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं माता रानी के लिए ये ब्यूटीफुल सी ड्रेस। ये देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे फैब्रिक ले लिया है और आप देख रहे होंगे कि ये बहुत थोड़ा सा है। बहुत ज़्यादा ढूंढने के बाद मुझे इतना फैब्रिक मिला है। मुझे मार्केट में भी ऐसे बाघम्बरी वाला फैब्रिक नहीं मिल रहा था, तो बहुत प्रॉब्लम होने के बाद ये फैब्रिक मिला है। इसके साथ मैं यहाँ पे येलो कलर में नेट का फैब्रिक यूज़ करूँगी। और ये देखिए, ये जो इतना हिस्सा है इसे हम चोली बना लेंगे और ये वाला जो इतना हिस्सा है इसे हम अपनी नीचे लहंगे पे लगा लेंगे। तो चलिए हम इसे कट कर लेते हैं और फिर मैं आपको नेट का फैब्रिक दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे ये येलो कलर में नेट का फैब्रिक ले लिया है और इसकी चौड़ाई हमने यहाँ पे साढ़े पाँच इंच रखी है। जैसे कि ये पोशाक मैं आठ इंच की माँ दुर्गा के लिए बना रही हूँ। हमने क्या करना है, विग्रह को कमर से लेकर और एकदम नीचे तक मेज़र करना है, पैर तक नहीं मेज़र करेंगे, एकदम नीचे तक मेज़र करेंगे, क्योंकि देखिए माता जी शेर के ऊपर बैठी होती हैं और उनका पैर थोड़ा सा ऊपर होता है, तो हम एकदम फ्लोर से टच करने वाली पोशाक बनाएंगे। तो हम एकदम नीचे तक उन्हें मेज़र करेंगे और जितनी भी हमारी मेज़रमेंट आती है कमर से नीचे तक मेज़र करने के बाद उसमें हम एक इंच प्लस कर लेंगे। तो मेरा यहाँ पे साढ़े पाँच इंच आया है प्लस करने के बाद, तो मैंने यहाँ पे देखिए साढ़े पाँच इंच का ये फैब्रिक कट कर लिया चौड़ाई का, और इसकी लंबाई मैंने नब्बे इंच रखी है। यहाँ पे देखिए मैंने पैंतालीस पैंतालीस इंच का दो फैब्रिक लिया और उसे यहाँ से ज्वाइंट कर लिया। अब हमने क्या करना है, ये देखिए यहाँ पे हम ऐसे प्लेट डालेंगे, ऐसे करके प्लेट डालनी है और एकदम घनी प्लेट डालेंगे हम। तो चलिए हम अपने पूरे फैब्रिक से प्लेट डाल लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, ये हमने यहाँ पे नेट से बना लिया, बहुत सुंदर लग रहा है और ये हमारा कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए, और ये जो हमने फैब्रिक कट किया इसमें मैंने एक बार ये पर्ल वाली लेस लगा ली, मैं आपको दिखा देती हूँ।
ये देखिए, ये पर्ल वाली लेस लगाई है और जब हम पर्ल वाली लेस लगाते हैं तो ये देखिए, ये भी आता है साथ में। तो इसे कवर करने के लिए मैंने येलो कलर की लेस लगा ली है। ये देखिए, ये ऐसे करके यहाँ पे आपको दिख रही होगी। तो अब हमने क्या करना है, इसे हम यहाँ पूरी कमर पे लगाएंगे और यहाँ पे देखिए ऐसे हल्की हल्की प्लेट दे के पूरा इतने को हम इकट्ठा कर लेंगे। एक तो हमारे पास वैसे ही फैब्रिक ये कम है तो हम इसमें से कुछ कट करके नहीं निकालेंगे, जितना है हम उतना लगा देंगे। चलिए हम इसे लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, ये हमने इसके ऊपर रख के स्टिच कर लिया है। अब हमने यहाँ पे देखिए, जैसे हमने येलो वाले नेट से प्लेट डाल के बनाया था, वैसे हमने कॉटन से यहाँ पे बना लिया है। ये हमने 20 इंच लंबाई और ये देखिए चौड़ाई हमने अपने यहाँ से फैब्रिक से मेज़र करके ली, इसे थोड़ा सा छोटा करके ले लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे हम यहाँ पे ऐसे करके लगा देंगे अपने ड्रेस के साथ। ये देखिए, ये हमारा अस्तर लग जाएगा। तो चलिए हम इसे लगा लेते हैं, फिर दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, अब हमने यहाँ पे ये टिश्यू रिबन लिया हुआ है। हम क्या करेंगे, इसे यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद यहाँ पे हम ऐसे करके लगाएंगे इसे, जिससे ये लॉक हो जाए। ये देखिए, और सेम तरीके से हमें इसे इधर से भी लॉक करना है। तो चलिए हम दोनों साइड से लॉक कर लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, ये हमने दोनों तरफ से इसे स्टिच कर दिया है, टिश्यू रिबन हमारा लग गया है। अब हमने यहाँ पे फिर से वही टिश्यू रिबन लिया है, हम यहाँ कमर भी सेम तरीके से लॉक करेंगे। ये देखिए, ऐसे करके बस हम इधर से ये एक्स्ट्रा छोड़ देंगे बांधने के लिए, और जब हम इधर आएंगे तो इधर भी ये देखिए ऐसे करके थोड़ा दूर एक्स्ट्रा छोड़ देंगे बांधने के लिए। तो चलिए हम इतना काम कर लेते हैं, फिर आगे दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, ये हमने यहाँ पे कमर बना ली है। अब हमने यहाँ पे ये इस तरह की लेस ली हुई है, आप देखें ये इस तरह की है। इसमें से पैचेस कट करके हम यहाँ यहाँ पे लगाएंगे। ये देखिए, बहुत ही हैवी सा और सुंदर सा हमारा लहंगा बनेगा। आप चाहें तो ये डायरेक्ट ऐसे भी लगा सकते हैं। ये देखिए, तो चलिए हम यहाँ पे इसे लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, ये हमने लहंगे को रेडी कर लिया है। अभी बहुत सुंदर लग रहा है। तो आपने देखा, हमने बहुत कम फैब्रिक में बस थोड़ा सा टच देके इसे बना लिया है। अब हम क्या करेंगे, चोली बनाएंगे। तो चोली के लिए हमने यहाँ फैब्रिक ले लिया है। इसकी लंबाई हमने यहाँ पे तीन इंच और चौड़ाई ढाई इंच रखी है। अगर आप देखेंगे तो नीचे से मैंने कॉटन का फैब्रिक लगाया है और यहाँ से एक बार स्टिच कर लिया है। आप देखिए, अब हमें क्या करना है, इसे ऊपर से हम हल्का सा तिरछा शेप देंगे। बस थोड़ा सा हमें इसे ऐसे तिरछा करना है, ऊपर पतला रहेगा और नीचे चौड़ा, जैसे हम गोपाल जी की चोली बनाते हैं वैसे ही रहेगा।
ये देखिए, अब हम क्या करेंगे, एक बार यहाँ से सिलाई लगा लेंगे। तो चलिए सिलाई लगा लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे ये सिलाई लगा ली है। अब हम क्या करेंगे, इसे यहाँ से ऐसे पलट देंगे। ये हमने पलट लिया। ये देखिए, अब हमें यहाँ पे ये टिश्यू रिबन लगाना है। ये जो साइड्स खुली हैं इधर हम टिश्यू रिबन लगाएंगे, ऐसे करके लॉक हो जाएगा ये। और यहाँ से हम टिश्यू रिबन को और लंबा रखेंगे जिसे हम पीछे गले में बांध सकें। तो चलिए हम लगा लेते हैं। हमें नीचे से नहीं लंबा रखना है, जिस साइड हमारी पतली है उस साइड हमें लंबा रखना है। और ऐसे ही हम इधर भी करेंगे। चलिए कर लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे चोली बना के रेडी कर दी है। ये पीछे ऐसे करके हम गले में बांध देंगे और ये हिस्सा जो है ये हम कमर पे बांध देंगे। यहाँ पे देखिए पीछे से ये मैंने ये डोरी स्टिच कर दी है। तो ये हमारी चोली हो गई और ये देखिए ये हमारा लहंगा हो गया। इसके साथ बहुत ही सुंदर लग रहा है। और मैंने यहाँ पे प्लेन दुपट्टा बनाया है। ये मैंने सोलह इंच लंबाई और आठ इंच चौड़ाई का फैब्रिक लिया और उस पर ये येलो वाली लेस एक बार लगा दी है। बस ये हमारा दुपट्टा बन गया है। सो फ्रेंड्स, हमारी आज की ड्रेस बन के कंप्लीट हो गई है। ये देखिए, आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक करें, जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले आपको। So thank you friends, thank for watching.